हेलो फ्रेंड्स, studyrapid में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि दिल्ली पुलिस की वैकेंसी आई है, 5000 प्लस वैकेंसी है टोटल। इसमें जो वैकेंसी है, इसके सिलेबस है, सिलेबस बहुत ही आसान है। ज़्यादातर जो कोशिश किया गया है इस सिलेबस में वो ये किया गया है जीके एंड करंट अफेयर्स का टॉपिक। 50 नंबर का जीके एंड करंट अफेयर्स का टॉपिक होगा। बाकी जितने भी बचते हैं रीजनिंग, मैथ और कंप्यूटर के क्वेश्चन होंगे। तो हम बात करेंगे केवल जीके और करंट अफेयर्स की। आज से शुरुआत कर रहे हैं दिल्ली पुलिस एग्जाम के लिए, स्पेशली जीके के लिए और करंट अफेयर्स के लिए। वीडियो लाइक कीजिएगा, आपको डेली एक वीडियो मिलेगा, स्पेशली वह डेडिकेटेड होगा दिल्ली पुलिस एग्जाम 2020 जो कि एसएससी के थ्रू होगा। 50 क्वेश्चन होंगे। शुरुआत करते हैं, पहले क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है हमारा इस वीडियो का, पार्ट वन है। इसके बाद सीक्वेंस वाइज सभी पार्ट आएंगे यदि आप सपोर्ट करते रहेंगे लगातार। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू इसलिए इंपॉर्टेंट है, ये स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है। स्टैटिक जीके का क्वेश्चन कई बार परीक्षा में पूछा जाता है और ये इसमें चेंजेज नहीं होते हैं, ये फिक्स होते हैं क्वेश्चन, इसमें कोई डिफरेंस नहीं होता। आज जो क्वेश्चन है कोई करंट अफेयर्स तरह इसमें बदलते नहीं है। पहला क्वेश्चन हमारा है, देखिए कि क्या आप जानते हैं कि जीएसटी जो होता है, जो जीएसटी नंबर होता है पर्टिकुलर, तो जीएसटी सर्टिफिकेट का जो नंबर होता है कितने डिजिट का होता है, कितने नंबर होते हैं जीएसटी में? जीएसटी में जो नंबर होते हैं पंद्रह डिजिट का नंबर होता है, फिफ्टीन डिजिट का नंबर होता है। ऑप्शन नंबर बी सही है। और एक बताना चाहूँगा जानकारी, यदि आप सभी को क्वेश्चन कोई अटेम्प्ट करना है तो वीडियो को पॉज कीजिए, उसको पहले सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। अगर कोशिश करते हैं आप सॉल्व कर लेते हैं अच्छी बात है, नहीं कर पाते तो आंसर आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, शाहनामा किसकी रचना है? ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बुक्स एंड राइटर्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। इस तरह से भी क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में। शाहनामा जो रचना है ये किया है फिरदौसी ने, फिरदौसी की रचना है शाहनामा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि भारत में कौन सा सरकारी विभाग ऐसा है जो राष्ट्रीय आय का लेखा जोखा करता है? देखिए, राष्ट्रीय आय जो होती है, इंटर जो इंडिया की नेशनल इनकम होती है, राष्ट्रीय आय, उसका जो लेखा जोखा करता है वो करता है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। ऑप्शन नंबर दो सही है। ये आयकर विभाग नहीं करता है, ना ही कोई वित्त मंत्रालय करता है, ये करता केवल केंद्रीय सांख्यिकी संगठन करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह से क्वेश्चन बहुत ही बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ज्यादातर ये साइंस के एग्जाम से रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं या जीके के पार्ट में तो है ही ये। एग्रोस्ट्रोलॉजी, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। एग्रोस्ट्रोलॉजी के अंतर्गत किस चीज का अध्ययन किया जाता है, किस वस्तु का अध्ययन किया जाता है या किस चीज का वस्तु का अध्ययन किया जाता है? ये किया जाता है इसमें घासों का अध्ययन। जो ग्रास होती है, घास होती है, इसमें कितनी सारी वैरायटीज होती हैं घास की, कितने सारे इससे कलर्स होते हैं, कौन से सीजन में कौन सी घास उगती है, कौन से सीजन में कौन सी घास सूख जाती है, इन सभी के बारे में, कोई इसके डिजीज के बारे में, इसकी कोई बीमारी कौन सी है, कौन इसका ट्रीटमेंट क्या है, इन सभी के बारे में जो अध्ययन किया जाता है वो किया जाता है एग्रोस्ट्रोलॉजी के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
होम्योपैथिक एक पद्धति है, आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं। होम्योपैथिक, एलोपैथिक, आयुर्वेदिक, यूनानी तमाम ऐसी पद्धतियां हैं जो कि ट्रीटमेंट किसी भी डिजीज या बीमारी के ट्रीटमेंट के लिए उपयोग की जाती हैं। ज़्यादातर इस समय आप देखेंगे होम्योपैथिक का बहुत बड़ा क्रेज है, लेकिन जब से पतंजलि बहुत ही ज़्यादा मार्केट में आई तब से होम्योपैथिक के साथ होम्योपैथिक के नहीं आयुर्वेद का क्रेज ज़्यादा हो गया है, जो कि एंशिएंट ट्रीटमेंट का साधन था इंडिया में, हमारे देश में। तो होम्योपैथिक के जो जनक कहे जाते हैं उनका क्या नाम है? होम्योपैथिक के जो फादर हैं उनका नाम है हैनीमैन, यानी कि हैनीमैन ने ही शुरुआत किया था, होम्योपैथिक का उत्पादन किया था, होम्योपैथिक पद्धति के जनक माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते क्या है कि भारत की सबसे लंबी इंदिरा नहर किस राज्य में है? इंदिरा नहर जो कि भारत की सबसे लंबी नहर है, जैसे गंगा जी नदी है, इसी तरह से इंदिरा गांधी नहर भी है, यह है राजस्थान में। ये इंडिया की सबसे बड़ी नहर है और कई सारे डिस्ट्रिक्ट कवर करती है सिंचाई के लिए। ये कहाँ पर है? राजस्थान में, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन में कौन सा नारा दिया था? देखिए नारा से भी रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन आते हैं, जो स्टेटमेंट, नारा, कोट्स, आप किसी भी तरीके से इसको प्रोनाउंस कर सकते हैं जैसा जैसा आपको कन्वीनियंट लगता है। गांधी जी ने जो भारत छोड़ो आंदोलन के समय जो नारा दिया था उस नारे का नाम है करो या मरो। सिचुएशन ऐसी आ गई थी, आप अटैक करो, डू और डाई, करो या मरो। याद रखिएगा, करो या मरो का जो नारा दिया गया था वो किस आंदोलन के अंतर्गत दिया गया, दिया गया था? वो दिया गया क्विट इंडिया, यानी भारत छोड़ो आंदोलन। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि क्रोन मुद्रा किस देश की है और उस देश का नाम बताइए। जो क्रोन करेंसी है वो किस देश की है, इसका नाम आपको बताना, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, जो कि कैपिटल एंड करेंसी से रिलेटेड क्वेश्चन सभी एग्जाम में चाहे एक ही क्वेश्चन पूछा जाता है, निश्चित रूप से पूछा जाता है। तो याद होना चाहिए क्रोन जो करेंसी है वो है डेनमार्क की। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, बैरकी किस देश की राजधानी है? बैरकी जो राजधानी है वो है किरबाती की। किरबाती एक कंट्री है, छोटा सा देश है, इसी की कैपिटल है बैरकी। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने किस समाज की स्थापना की थी? इन्होंने जिस समाज की स्थापना किया था वो ऑप्शन में है ही नहीं। तो ये कौन सा समाज है? वह आर्य समाज। आर्य समाज की स्थापना किया था स्वामी दयानंद सरस्वती ने। आर्य समाज है ये, ठीक है, आर्य समाज, आर्य समाज की स्थापना किया था स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, सरदार सरोवर जो परियोजना है ये किस राज्य में स्थित है? किस राज्य में है सरदार सरोवर परियोजना? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है गुजरात में।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। जो परियोजनाएं होती हैं इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं सभी परीक्षा में। स्पेशली अगर आप प्रीवियस ईयर का पेपर भी देखेंगे आप तो इस तरह से जीके क्वेश्चन पूछे गए थे दिल्ली पुलिस के एसएससी के लेवल में एग्जाम में। अगला क्वेश्चन क्या है? विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? साइंस डे कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है अट्ठाईस फरवरी को। मिशन क्या है अट्ठाईस फरवरी को मनाने का? मिशन यही है कि जो विज्ञान में बच्चे आना चाहते हैं उनको इनकरेज करने के लिए, लोगों को जागरूक करने के लिए विज्ञान दिवस मनाया जाता है। स्पेशली यंग जनरेशन को डेडिकेट किया जाता है ताकि नए जनरेशन आए और कुछ नया इन्वेंशन या खोज करें। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ये मनाया जाता है अट्ठाईस फरवरी को, याद रखिएगा। अगरतला किस राज्य की राजधानी है? ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगरतला जो राज्य की राजधानी है उसका नाम बताना है आपको, किस राज्य की राजधानी है? यह है त्रिपुरा की राजधानी। त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला। देखिए ज़्यादातर जो स्टेट एंड कैपिटल होते हैं इसको याद करना बहुत मुश्किल होता है। अगर आप नॉर्थ एरिया तो आप याद कर लेते हैं, जैसे आप उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, राजस्थान, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इस एरिया को आप याद कर लेंगे आसानी से। लेकिन जैसे आप जाते हैं ईस्टर्न एरिया या वेस्ट या साउथर्न एरिया जाते हैं, चाहे आप तेलंगाना चले जाइए, आप आप चाहे आंध्र प्रदेश चले जाइए, अरुणाचल प्रदेश चले जाइए, आप मिजोरम पर चले जाइए, इस तरह से जो ऐसे राज्य हैं उनकी कैपिटल याद करना थोड़ी मुश्किल होती है, याद रहता फिर भूल जाते हैं लोग बात। तो यहाँ के ज़्यादातर ध्यान दीजिएगा, आपको नॉर्थ एंड वेस्ट तो याद हो जाएगा, लेकिन ईस्ट एंड साउथ के याद करना मुश्किल होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। वर्ल्ड एनजीओ डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड एनजीओ एनजीओ डे जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है सत्ताईस फरवरी को मनाया जाता है एवरी ईयर, ठीक है, सत्ताईस फरवरी को। देखो एनजीओ जो काम करता है वे नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होता है। नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन का मिशन यही होता है कि लोगों की सहायता करना। कोई भी नेचुरल क्लाइमिटी आती है, जो पेंडेमिक कुछ होता है, जैसे इस समय कोरोना वायरस की वजह से बहुत सारे पेंडेमिक है पूरी इंडिया में, तो इस टाइम पे बहुत सारे एनजीओ सामने आए थे और लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किया था खाने, जो कि बड़े-बड़े उद्योगपति या बड़े-बड़े रिच पर्सन डोनेट करते हैं एनजीओ में, ताकि वो डिस्ट्रीब्यूट कर सके, वो सर्विसेज पहुंचा सकें। क्योंकि एक सेलिब्रिटी या जिसके पास ज़्यादा पैसा वो किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करेगा, उसके लिए भी एक संसाधन चाहिए, एक बहुत सारा सिस्टम चाहिए जो उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सके। तो एनजीओ का बहुत बड़ा रोल होता है किसी भी देश को आगे बढ़ाने के लिए, और बड़े-बड़े जो बिजनेसमैन हैं वो डोनेट भी करते हैं करोड़ों अरबों रुपए। अगला क्वेश्चन क्या है? एरोफ्लोट, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। एरोफ्लोट किस देश की विमान सेवा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वीडियो का। एरोफ्लोट जो है यह है रूस का। रूस जो रसिया कहते हैं आप इंग्लिश में, रूस में ये एयरपोर्ट है, विमान की एक सर्विस है, यानी फ्लाइट सर्विस है ये। ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था। आपको इसी तरह से डेली वीडियो मिलेंगे।
वीडियो लाइक कीजिए अभी और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यदि आप दिल्ली पुलिस के एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चन पाना चाहते हैं तो इस चैनल पे आपको एवरी डे मिलेगा। पार्ट वन है, इसके बाद पार्ट टू मिलेगा। प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट में भी आप जाके देख सकते हैं। इससे पहले भी दिल्ली पुलिस के बहुत सारे वीडियो हैं, वहाँ पे भी आपको मिल जाएंगे सारे। आशा करता हूँ वीडियो आप सबको अच्छा लगा होगा। यदि आप सबको वीडियो अच्छा लगा है और आपको इसी तरह से दिल्ली पुलिस के लिए क्वेश्चन चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बताइए और पेज को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन क्लिक कीजिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड होता है तुरंत आपके मोबाइल पे उसी समय नोटिफिकेशन पहुंच जाए।